Hello friends, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल CHANDAN ACADEMY पर। Everyone, today I will teach you about gender. आज हम इस वीडियो में Gender यानी कि लिंग क्या है उनके बारे में बताने वाला हूँ। आइए देखते हैं Gender किसे कहते हैं, क्या है इनके डिफिनेशंस और इनके रूल्स, इनके टाइप्स, सारी चीज़ों पर डिस्कस करेंगे। तो जो भी चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। आइए देखते हैं इनके डिफिनेशन को। डिफिनेशन है a noun that refers to a male और female is called a gender. जिस वर्ड से स्त्री या पुरुष जाति का बोध होता है उसे हम क्या कहते हैं, Gender यानी कि लिंग कहते हैं। आइए अब देखते हैं इनके काइंड्स को। तो there are four kinds of gender. कि Gender का मतलब लिंग का चार भाग होते हैं। तो पहला है मस्कुलिन Gender, जिसको हम हिंदी में पुल्लिंग कहते हैं। फेमिनिन Gender, जिन्हें हम स्त्रीलिंग कहते हैं। कॉमन Gender का मतलब होता है उभय लिंग, जिसमें दोनों तरह के Gender मिले हुए रहते हैं। न्यूट्रल Gender मतलब होता है नपुंसक लिंग, जिन्हें हम जिसका कि कोई लिंग नहीं होता है, उन्हीं को हम लोग बोलते हैं नपुंसक लिंग। तो आइए बारी बारी से बात करते हैं इन सभी टाइप्स को। तो सबसे पहला बात करते हैं मस्कुलिन Gender. मस्कुलिन Gender क्या है, नाम से ही पता चलता है कि ये कौन सा Gender होने वाला है। दोस्तों, मस्कुलिन Gender उन्हें कहते हैं जो सिर्फ पुरुष जाति का बोध कराए, उन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं, मस्कुलिन Gender कहते हैं। डेफिनेशन है a noun that refers to a male is called masculine gender. For example boy, dog, ox etc. जो भी नाउन पुरुष जाति का बोध कराए उसे हम पुल्लिंग कहते हैं, मस्कुलिन Gender कहते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा मस्कुलिन Gender. अब नेक्स्ट बात करते हैं फेमिनिन Gender का। फेमिनिन Gender का मतलब होता है स्त्रीलिंग। इसका मतलब है कि जो भी नाउन स्त्री जाति का बोध कराए वह क्या हो जाए, हो जाएगा फेमिनिन Gender यानी स्त्रीलिंग हो जाएगा। इसका डिफिनेशन है a noun that refers to a female is called feminine gender. For example girl, woman, witch, beach. Girl मतलब हो गया लड़की, वुमन मतलब हो गया औरत, विच मतलब होता है डाइन बोलिए, चुड़ैल बोलिए, यही होता है। बीच का मतलब होता है कुतिया। अब नेक्स्ट बात करते हैं कॉमन Gender की। कॉमन का मतलब होता है उभयलिंग। उभयलिंग में कौन-कौन सा Gender आते हैं, आइए देखते हैं कि a noun that refers to either a male और a female is called common gender. कि ऐसा नाउन जो पुरुष या स्त्री दोनों का बोध कराता हो उन्हें हम कॉमन Gender कहते हैं। जैसे टीचर, टीचर स्त्री भी होती है पुरुष भी होती है, होता है, तो इसमें दोनों आते हैं, तो ये क्या हो गया, उभयलिंग हो गया। सेकंड है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट मतलब होता है छात्र। छात्र लड़की भी होता है लड़का भी होता है, इसलिए इन्हें कॉमन Gender कहते हैं। डॉक्टर, डॉक्टर स्त्री भी होती है, पुरुष मेल भी होता है फीमेल भी होता है। पेशेंट भी, पेशेंट मेल फीमेल दोनों होते हैं, तो ये कॉमन Gender हो गए। थीफ, थीफ भी क्या है, कॉमन Gender है। चाइल्ड क्या है, कॉमन Gender है, क्योंकि बच्चा लड़की भी हो सकती है लड़का भी हो सकता है, इसलिए ये कॉमन Gender है। I hope आपको अच्छी तरह से कॉमन Gender समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट और लास्ट बात करते हैं जो कि है न्यूटर Gender. इसका मतलब होता है a noun that refers to non living और वेरी स्मॉल बीइंग। कि ऐसा नाउन जो कि निर्जीव चीज़ों या फिर बहुत छोटे-छोटे जीव का बोध कराता है उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, नपुंसक लिंग कहलाता है। ठीक है दोस्तों, फॉर एग्जांपल है कलम, पेन। पेन क्या है, एक निर्जीव है, तो इन्हें हम न्यूटर Gender कहेंगे। नेक्स्ट है बुक। बुक भी क्या है, न्यूटर Gender है। फैन है, फैन क्या है, न्यूटर Gender है। ये देखिए कौन सा है, ये की-, कीड़ा इंसेक्ट है। ठीक है, इनका हम लिंग पता नहीं कर सकते, बहुत ही स्मॉल बीइंग है ये, इसलिए हम इन्हें न्यूटर Gender में रखे हैं। पेड़, पेड़ का भी पता नहीं कर सकते ये स्त्रीलिंग है या फिर पुल्लिंग है, इसलिए इसे हम न्यूटर Gender में रखेंगे। नेक्स्ट है ये इंसेक्ट, कीड़ा, इन्हें हम क्या रखते हैं, न्यूटर Gender में।
I hope आपको अच्छी तरह से चारों टाइप्स याद हो गए होंगे। अब नेक्स्ट बात करते हैं मस्कुलिन से फेमिनिन बनाने के गोल्डन रूल। ठीक है दोस्तों, अब हम पुल्लिंग से स्त्रीलिंग कैसे बनाते हैं वो देखते हैं। पहला रूल क्या है कि पहला रूल है पुल्लिंग में E double S I N E T R I X यानी कि ट्रिक्स जोड़कर फेमिनिन बनाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल होस्ट। होस्ट का मतलब होता है मेजबान, इसका स्त्रीलिंग हो जाएगा होस्टेसेस। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है जायंट। जायंट का मतलब होता है राक्षस, इसका स्त्रीलिंग हो जाएगा जायंटेस, इसका मतलब होता है राक्षसनी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है वेटर। वेटर का मतलब होता है प्रतीक्षक, इसका हो जाएगा वेटरेस यानी कि प्रतीक्षणी बोल सकते हैं इसको। ठीक है, अब नेक्स्ट है हेयर। हेयर का मतलब होता है उत्तराधिकारी, किसी भी क्षेत्र का उत्तराधिकारी मतलब बड़े पोस्ट में जो होते हैं उन्हीं को हम लोग बोलते हैं उत्तराधिकारी। हेयरेस उत्तराधिकारिणी। मास्टर का मिस्ट्रेस। काउंट का काउंटेस, काउंटेस इसका मतलब होता है सामंत, सामंतिनी इसको बोल सकते हैं। अथर, अथरेस, अथर का मतलब क्या होता है? लेखक। सेफर्ड मतलब होता है गड़ेरिया, इन्हें बोल सकते हैं सेफर्ड्रेस, सेफर्ड्रेस। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट रूल देखते हैं कि नेक्स्ट रूल है कि कुछ नाउन ऐसे हैं जो कि कॉमन रहते हैं लेकिन इसका मस्कुलिन यानी कि पुल्लिंग और स्त्रीलिंग अलग-अलग होते हैं। जैसे ये हॉर्स है, हॉर्स तो कॉमन है, अब इसमें स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है हमें नहीं पता। आइए देखते हैं इसका मस्कुलिन और फेमिनिन। जैसे मैंने यहाँ पे दिखाया है, इस वाले कॉलम को मैंने कॉमन Gender में रखा है, बीच वाले को मस्कुलिन Gender एंड लास्ट वाले को रखे हैं फेमिनिन Gender में। तो कॉमन Gender है हॉर्स। हॉर्स का मतलब होता है घोड़ा, इनका मस्कुलिन होता है स्टेलियन, यानी कि मस्कुलिन Gender में ये आते हैं स्टेलियन। स्टेलियन मतलब होता है घोड़ा और ये मेयर मतलब होता है घोड़ी। ठीक है, नेक्स्ट है डॉग। डॉग का मतलब होता है कुत्ता। इनके मस्कुलिन में है ही डॉग और फेमिनिन में कहते हैं इन्हें सी डॉग, इसको कि कुत्ती बोलते हैं या फिर बीच बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको याद हो गया होगा। अब नेक्स्ट है एलिफेंट। एलिफेंट का मतलब होता है हाथी। जो मेल वाले हाथी होते हैं उन्हें हम बुल एलिफेंट कहते हैं और फीमेल वाले जो हाथी होते हैं उन्हें हम काउ एलिफेंट कहते हैं। I hope आपको याद हो गया होगा ये कुछ कॉमन Gender के डिफरेंट डिफरेंट नेम। अब नेक्स्ट देखते हैं, जैसे होता है डियर। डियर का मतलब होता है हरिण। इसका मेल वाले को बोलते हैं डक, सॉरी बक, और फीमेल वाले को बोलते हैं डो। डो मतलब क्या होता है? हरिण का स्त्रीलिंग बोल दीजिए हरिणी, जो भी आपसे बनता हो। अब नेक्स्ट बात करते हैं कैट। कैट का मतलब होता है बिल्ली। जो मेल वाले जो बिल्ली होते हैं उन्हें टॉम कैट कहते हैं और जो फीमेल वाले बिल्ली होते हैं उन्हें टॉबी कैट कहते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और कमेंट में अपना कुछ शेयर कीजिए जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा कि वीडियो कैसा लग रहा लग रहा है, आपने कुछ नया चीज़ सीखा या नहीं सीखा, इनके बारे में हमें ज़रूर बताएं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट गॉट। गॉट का मतलब होता है बकरी। जो मेल वाले बकरी होते हैं उन्हें बोलते हैं बिल्ली गॉट और जो फीमेल वाले बकरी होते हैं उन्हें हम नैनी गॉट बोलते हैं। नेक्स्ट है चाइल्ड। चाइल्ड का मतलब होता है बच्चा और ये मेल में बॉय और फीमेल में गर्ल होता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट रूल है कि कुछ रूल ऐसे होते हैं कि जो कि मस्कुलिन और फेमिनिन Gender बहुत ही अलग होता है। ठीक है, जैसे कि फॉक्स है, फॉक्स का फॉक्सेस नहीं होगा, फॉक्स का विक्सन होगा। फॉक्स का मतलब होता है लोमड़ी। ठीक है, विक्सन मतलब हो गया फीमेल वाला लोमड़ी। ठीक है, बैचलर का मतलब होता है कुंवारा, जो बिना शादीशुदा वाला है कुंवारा। और इन्हें और मस फेमिनिन में हो जाएगा इसका मेड, जिन्हें हम कुंवारी बोलते हैं।
ठीक है, नेक्स्ट है हीरो, हीरो से बन जाएगा हीरोइन। और कॉल्ट, कॉल्ट का मतलब होता है घोड़ा का बच्चा यानी कि मेल वाला। और फिली, फिली का मतलब होता है घोड़ी का ही बच्चा होता है लेकिन ये फीमेल वाले होते हैं। ठीक है, दूसरा है विजार्ड, विजार्ड का मतलब होता है झाड़ फूक करने वाला, ठीक है, यानी कि ओझा जिसको बोल सकते हैं। और विच, विच का मतलब होता है झाड़ फूक करने वाली या फिर डाकिन या फिर चुड़ैल बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा आज का टॉपिक। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, और चैनल पर अभी तक नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी साथ में प्रेस कर लें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।